सबसे पहले इग्नू में MCA प्रोग्राम का इंट्रिडक्शन उसके बाद MCA में एड्मिशन के लिए आप किस तरीके से एलिजिबल होने चाहिए वो नेक्स्ट हम जानेंगे इग्नू MCA एड्मिशन के लिए आपको एक कौन सा एंट्रेंस एक्जाम देना होगा और उसके बाद उस एक्जाम के सिलेबस, एक्जाम पैटर्न और अप्लिकेशन प्रोसेस के बारे में नेक्स्ट, MCA में एड्मिशन लेने के लिए इग्नू आप से कौन से डॉक्यूमेंट्स मांगता है उसकी लिस्ट देख सकते हैं आप स्क्रीन पर नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि कितनी एप्लिकेशन फीज और किस तरीके से जमा करनी होगी आपको उसके बाद इग्नू MCA एड्मिशन के लिए इंपॉर्टन डेट्स और डेड्लाइन्स क्या हैं और एंट्रेंस एग्जामिनेशन प्रिपेर करने के लिए आप कौन से टिप्स फॉलो कर सकते हैं आखिर में कंक्लूजन थैंक्यू हुआ हुआ लाँ क्यातन लाँ लाँ लह लाँ हुआ हुआ हुआ